Hello friends, welcome to Trade Secrets by Pratik. आज हम रिस्क मैनेजमेंट को डिस्कस करेंगे कि ट्रेड में रिस्क को कैसे मैनेज किया जाता है, प्रॉफिट में जब हो तब रिस्क को कैसे मैनेज किया जाता है, जब लॉस होता है तब रिस्क को कैसे हैंडल किया जाता है, ये हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। मार्केट में बेसिकली लॉस होता क्यों है? मार्केट में जब भी पैसा जाता है उसका सबसे बड़ा रीजन होता है आपका इमोशनल डिसबैलेंस। कौन-कौन से वो इमोशंस है जो trading के दौरान एक trader के दिमाग में बार-बार आते रहते हैं? तो सबसे पहला इमोशन है फियर, डर। डर किस चीज का? दो चीज का। पहला, कहीं लॉस ना हो जाए, और दूसरा डर, जो प्रॉफिट बना है वो कहीं कम ना हो जाए। तो पहले जो लॉस वाला डर है इसको समझने की कोशिश करते हैं। मान के चलिए आपने किसी सेटअप पे, यहाँ पे कोई एक सेटअप बन रहा था और आपने ब्रेकआउट पे यहाँ पे एंट्री ले ली। अब जैसी ही आपने एंट्री बना ली, आपने स्टॉप लॉस प्लेस किया था इस स्विंग के नीचे यहाँ पे। अब यहाँ पे आपका जो डिसिप्लिन है वो आपको बता रहा है कि स्टॉप लॉस यहाँ पे स्विंग के नीचे प्लेस करना है। अब मार्केट वोलेटाइल होती है, मार्केट थोड़ी भी नीचे आना स्टार्ट हो गया तो डर के मारे आप यहाँ पे कहीं पे आपका स्टॉप लॉस लाके इसको पोजीशन को काट देते हो लॉस में। अब जैसे ही आपने आपकी पोजीशन लॉस में काट दी, मार्केट यहाँ से यू टर्न करके आपका टारगेट हिट कर देता है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा कि ट्रेड प्लान बिल्कुल सही था, ट्रेड आपके हिसाब से गया भी, बस डर के मारे आपने उसमें जल्दी लॉस बुक कर लिया। और जैसे ही आपने लॉस बुक कर लिया वहां से फिर मार्केट पलट के आपका टारगेट दे गई। तो यहाँ पे ये फियर फैक्टर की वजह से आपने अर्ली लॉस बुकिंग कर लिया, जहां पे आपका पैसा बन सकता था मार्केट में, जहां पे आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता था, वो विनिंग ट्रेड भी आप लॉस में क्लोज कर रहे हो, सिर्फ और सिर्फ फियर की वजह से। पैसा गंवाने का जो डर है वो डर आपको ट्रेड को होल्ड नहीं करने देता है। जब भी आप स्टॉप लॉस के साथ छेड़खानी करोगे तो वहां पे आपको लॉस ही होगा। तो स्टॉप लॉस को सही जगह प्लेस करके अगर आप सही से trading को डिसिप्लिन के साथ करोगे तो लॉस होने के चांसेस कम होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि लॉस नहीं होगा, लॉस होगा, जरूर होगा, trading है, प्रॉफिट भी होगा, लॉस भी होगा, बट डिसिप्लिन के साथ करोगे तो लॉस नहीं होगा। अब प्रॉफिट कम होने का फियर, जैसे ही आपने किसी ट्रेड में एंट्री ले ली, ट्रेड आपके डायरेक्शन में सही जा रहा है, हजार दो हजार का प्रॉफिट दिखा, आपको डर लगने लगा कि कहीं ये प्रॉफिट चला ना जाए, तो आपने इसको यहीं पे तुरंत बुक कर लिया और उसके बाद आपका जो इनिशियल टारगेट था मार्केट ने वहां तक का मूव दे दिया।
जहाँ पे आपका पाँच हज़ार रुपया बन सकता था, वहाँ पे आप एक हज़ार रुपया लेके मार्केट से बाहर चले जा रहे हो। तो ऐसी सिचुएशन में प्रॉफिट में होने के बावजूद भी डर की वजह से आप ट्रेड को होल्ड नहीं कर पाते हो। कहीं ना कहीं आपके दिमाग में पीछे हुए हुए लॉसेस चल रहे होते हैं, लॉसेस बढ़ ना जाए, जो प्रॉफिट आ रहा है उसको तो ले लो। ये साइकोलॉजी कहीं ना कहीं मार्केट में आपको लंबे टारगेट्स नहीं लेने देती है, बड़ा पैसा नहीं बनाने देती है। तो यहाँ पे इस टाइप से इनडिसिप्लिन trading करना गलत है। आपको अगर मार्केट में सही से पैसा बनाना है, सही trading करना है, तो आपको फियर से ओवरकम करना पड़ेगा। डर के चलते आप मार्केट में कोई भी ट्रेड सक्सेसफुल एग्जीक्यूट नहीं कर सकते। अब दूसरा रीजन होता है ग्रिड। ग्रिड मतलब लालच। अब लालच में क्या होता है ना, आपने कई एक ट्रेड इनिशिएट कर लिया, आपने इनिशियल ट्रेड प्लान बनाया था ट्वेंटी परसेंट टारगेट का, आपका टारगेट हिट हो भी जाता है तो भी आप ट्रेड से एग्जिट नहीं लेते हो, आप लालच में और ऊपर जाएगा इस चक्कर में होल्ड करते हो और मार्केट यही से पलट के आपका स्टॉप लॉस हिट कर देती है। मतलब जो ट्रेड प्रॉफिट में था वो सिर्फ और सिर्फ आपकी लालच की वजह से लॉस में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये ग्रिड भी मार्केट में बहुत गलत है। इस ग्रिड के चक्कर में, इस लालच के चक्कर में कई बार trader क्या करता है, मार्केट से लड़ बैठता है कि नहीं इस ट्रेड में मैं तो दस हजार लेके ही जाऊँगा, जबकि मार्केट रेजिस्टेंस के पास से आपको यहाँ पे आठ नौ हजार का प्रॉफिट हो रहा होता है, बट दस हजार पे आप अड़ जाते हो, दस हजार के लालच में आप जो आठ नौ हजार आ रहा था उसको भी लॉस में कन्वर्ट कर देते हो। तो ये ग्रिड लालच का जो इमोशन है ये भी मार्केट में trader को परेशान करता है। अब ग्रिड और फियर दोनों में एक चीज बस है कि फियर वो होता है कि जहाँ पे आप टारगेट से पहले प्रॉफिट बुक कर लेते हो, और ग्रिड में टारगेट हिट होने के बाद भी आप प्रॉफिट बुक नहीं करते हो। अब यहाँ पे कोई नहीं कह सकता कि मार्केट अगर किसी रेजिस्टेंस के पास है तो यहाँ पे क्रॉस करके ऊपर जाएगा या रिवर्सल लेगा, ये दोनों तरफ जा सकता है। ये हवा में सिक्का उछालने की तरह है, या तो हेड्स आएगा या टेल्स आएगा। तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है मार्केट में। तो सही समय पे प्रॉफिट बुक करना भी जरूरी है। अब तीसरा इमोशंस हमारे इंडियंस का बहुत फेवरेट इमोशन है ये होप। हम हर चीज में पॉजिटिव होप ढूँढने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लॉस में जा रहे हैं तो हम हमेशा हाथ पैर जोड़ते हैं भगवान के कि यार हमारी पोजीशन यहाँ पे प्रॉफिट में ले आओ, कॉस्ट टू कॉस्ट ले आओ, मैं निकल जाऊँगा। हम होप्स पे लॉस को होल्ड करते और वो लॉस बढ़ते ही जाता है। अगर सही से स्टॉप लॉस फॉलो किया होता तो जो लॉस पांच हजार में आप ट्रेड को क्लोज कर सकते थे, होप्स के चक्कर में वही पांच हजार का लॉस बढ़ के पच्चीस हजार तक हो जाता है।
और फिर आप पच्चीस हज़ार में लॉस को काटोगे और फिर मार्केट को गाली बकोगे कि यार ये तो गैम्बलिंग है, जुआ है, हमेशा आपके साथ ही ऐसा होता है, खुद को कोसोगे। बट कहीं ना कहीं यहाँ पे आपकी गलती ये होती है कि आप यहाँ पे डिसिप्लिन फॉलो नहीं करते हो। trader यहाँ पे अगर डिसिप्लिन फॉलो करे, सही टाइम पे स्टॉप लॉस को एक्सेप्ट कर ले तो बड़े लॉसेस से trader बच सकता है। स्ट्रेस, अब ये क्यों होता है, स्ट्रेस क्यों होता है? trader जब भी कंटिन्यूअस लॉसेस देखता है तब वो चाहता है कि जब भी वो एंट्री करे ट्रेड तुरंत प्रॉफिट में चला जाए, और अगर मार्केट थोड़ा भी साइडवेज चला गया तो वो स्ट्रेस में आ जाता है और स्ट्रेस में आके जंप इन जंप आउट करना स्टार्ट कर देता है ट्रेड्स में। एक कैंडल देखी नहीं कि अप साइड की पोजीशन बना ली, दूसरी कैंडल डाउन साइड की देखी नहीं कि डाउन साइड की पोजीशन बना ली। तो यहाँ पे परेशान होकर स्ट्रेस में बहुत ज्यादा ओवर trading कर लेता है और जब भी मार्केट में ओवर trading होती है तब मार्केट में हंड्रेड परसेंट लॉस ही होता है। मार्केट में आप पेशेंस से बैठो, सही सेटअप का वेट करो, सही एंट्री एग्जिट करो, तभी पैसा बनेगा। स्ट्रेस में आके इम्पेशेंट बन के अगर आपने हर एक सिंगल कैंडल को देख के मार्केट को जज करना स्टार्ट कर दिया कि एक ग्रीन कैंडल बनी आपने मार्केट ऊपर जाएगा सोच लिया, एक रेड कैंडल बनी आपने सोचा मार्केट अब तो नीचे जाएगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। आपको डिसिप्लिन से ट्रेड सेटअप को फॉलो करना पड़ेगा, तभी मार्केट में पैसा बन पाएगा। अब अगर हम बात करें कि ये तो हो गए इमोशंस, बट मार्केट में प्रॉफिट करने के लिए इमोशंस कंट्रोल के साथ साथ जरूरी क्या है, कौन सी वो चीज़ है जो मार्केट में ज़रूरी है प्रॉफिट करने के लिए? तो यहाँ पे हमें सबसे पहले ध्यान देना पड़ेगा हमारे विन रेट पे। विन रेट क्या होता है? आपके ट्रेड की एक्यूरेसी लेवल। अगर आप हाई एक्यूरेसी लेवल के साथ ट्रेड करते हो और लो रिस्क रिवॉर्ड पे भी trading करते हो तो भी आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो। अगर आप हाई रिस्क रिवॉर्ड पे लो एक्यूरेसी के साथ ट्रेड कर रहे हो फिर भी आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो। बट अगर आपकी एक्यूरेसी लेवल भी कम है और रिस्क रिवॉर्ड भी खराब है तो आप मार्केट में पैसा नहीं बना पाओगे। मार्केट में कोई पैसा नहीं बना पाएगा लो विन रेट और लो एक्यूरेसी रेट के साथ। रिस्क रिवॉर्ड भी खराब है, विन रेट भी खराब है, पैसा नहीं बनेगा। विन रेट का मतलब है आपका स्किल सेट trading का, आप कितने अच्छे से मार्केट को एनालाइज करते हो, कितने अच्छे से सेटअप्स को स्पॉट करते हो, कितने अच्छे से ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हो, ये हर चीज आती है विन रेट में। रिस्क रिवॉर्ड, आप कितने के रिस्क में कितना रिवॉर्ड बुक करते हो, ये आता है रिस्क रिवॉर्ड में। अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड भी हाई है और विन रेट भी हाई है तो यहाँ पे मार्केट में बहुत अच्छा पैसा बनेगा, trading से पैसा बनेगा इसी लेवल पे। यहाँ पे आप बस सरवाइव कर लोगे, बट जो मार्केट में रियल गेम चेंजर होता है उसके लिए आपको हाई एक्यूरेसी के साथ साथ अच्छा रिस्क रिवॉर्ड भी मेंटेन करना पड़ेगा। अब ये रिस्क रिवॉर्ड क्या होता है? रिस्क रिवॉर्ड होता है कि आप अगर एक रुपए के, आप एक रुपया लॉस बेयर करने के लिए रेडी हो, एक्सपेक्टेशन से आपकी मार्केट से कि आपको एक रुपया प्रॉफिट हो जाए, तो इस केस में आपका risk reward one is to one हो जाता है। अगर आप एक रुपए के रिस्क के अगेंस्ट मार्केट से दो रुपए की उम्मीद करते हो तो आपका risk reward one is to two होगा। अगर आप एक रुपए के रिस्क के अगेंस्ट तीन रुपए का प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर रहे हो तो आपका वन इज टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड हो गया। तो जितना कम रिस्क लेके आप मार्केट से जितना ज्यादा पैसा बना पाओगे वो होता है हाई रिस्क रिवॉर्ड। तो हमें हमेशा हाई रिस्क रिवॉर्ड पे काम करना चाहिए। यहाँ पे अगर हम रिस्क रिवॉर्ड को इस टेबल के साथ समझने की कोशिश करें तो जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे अगर एक लाख का कैपिटल है और पर ट्रेड 2000 का अगर कोई बंदा रिस्क लेता है trading में पर ट्रेड, तो अगर उसका विन रेट, अगर उसकी एक्यूरेसी लेवल 50% है कि 10 में से 5 ट्रेड गलत जा रहे हैं, 5 ट्रेड सही जा रहे हैं, तो वो मार्केट में कॉस्ट टू कॉस्ट जीरो, ना प्रॉफिट ना लॉस, इस लेवल पे बैठ सकता है। बट अगर उसने रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा भी सुधार लिया और 50% ही विन रेट रहा तो भी वो मार्केट में एक लाख की कैपिटल पे दो हजार रुपए का रिस्क लेके 10 ट्रेड में दस हजार रुपए का प्रॉफिट कर सकता है। और जैसे जैसे मार्केट में वो अपना विन रेट सुधारता चला जाएगा तो 50% एक्यूरेसी लेवल के साथ भी उसे मार्केट में बहुत अच्छा रिवॉर्ड मिलता जाएगा। और अगर यहाँ पे उसने अपने एक्यूरेसी लेवल को भी इंक्रीज कर लिया, 70% एक्यूरेसी लेवल के साथ अगर वन इज टू थ्री भी कोई बंदा ट्रेड करता है तो 10 ट्रेड के पीछे उसे 36,000 का भी प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये एक जनरल कैलकुलेशन है, इसको आप एज इट इज मत लीजिए, बट आप यहाँ पे समझने की कोशिश करिए कि विन रेट का और सही रिस्क रिवॉर्ड का कॉम्बिनेशन कितना जरूरी होता है। यहाँ पे कोई भी बंदा 100% विन रेट के साथ काम नहीं कर सकता मार्केट में, चाहे वो मार्केट में कितने भी पैसे लेके बैठा क्यों ना हो, दस हजार पंद्रह हजार करोड़ का भी कोई अगर पोर्टफोलियो मैनेज कर रहा है उसका भी विन रेट 100% कभी नहीं होता है। तो आपका विन रेट अगर 60-70% है और अगर आप अच्छे रिस्क रिवॉर्ड पे काम कर रहे हो तो आपको मार्केट में बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है।
तो हमेशा रिस्क रिवॉर्ड को सही से रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब रिस्क रिवॉर्ड के साथ साथ अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक और ज़रूरी चीज़ होती है, वो होती है पोजीशन साइजिंग। कई बार होता क्या है कि अगर किसी का टोटल कैपिटल 10 लाख रुपए है तो वो 10 के 10 लाख रुपए एक ही ट्रेड में लगा देता है, तो वो बिल्कुल गलत होता है। यहाँ पे आपको रिस्क पर ट्रेड को डिफाइन करना पड़ेगा कि मैं मेरे कैपिटल के दो परसेंट ही रिस्क लूँगा। अगर मेरा 10 लाख का कैपिटल है तो दो परसेंट का रिस्क होता है बीस हजार का। अगर मेरा एक लाख का कैपिटल है तो दो परसेंट का रिस्क होता है दो हजार का। तो पहले आपको रिस्क को डिफाइन करना पड़ेगा कि मैं पर ट्रेड कितना रिस्क ले सकता हूँ। अब उसके बाद आप जो भी ट्रेड ले रहे हो उसमें स्टॉप लॉस कितने पॉइंट का है आपका, वो आपको देखना है। अगर मेरा स्टॉप लॉस 20 पॉइंट का है और अगर मैं रिस्क पर ट्रेड दो हजार रुपए लेने के लिए रेडी हूँ तो उस केस में मुझे अलाउड है कि मैं 100 क्वांटिटी के साथ ट्रेड करूँ। बट यही अगर मेरा स्टॉप लॉस 10 पॉइंट का है, 20 पॉइंट का नहीं है स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस मेरा 10 पॉइंट का है, तो उस केस में मैं यहाँ पे 100 क्वांटिटी की जगह पे 200 क्वांटिटी में ट्रेड करूंगा। अगर स्टॉप लॉस बड़ा है, मान के चलो यहाँ पे 20 की जगह मेरा स्टॉप लॉस 40 पॉइंट का है, तो उस केस में मैं 100 क्वांटिटी में ट्रेड नहीं कर सकता क्योंकि मेरा पोजीशन साइजिंग खराब हो जाएगा। मुझे पोजीशन साइजिंग सही से अगर मेंटेन करना है तो मुझे अगर 40 पॉइंट के स्टॉप लॉस के अगेंस्ट सिर्फ 50 क्वांटिटी में ही ट्रेड करना चाहिए। तो इस तरह आप आपकी ट्रेड की क्वांटिटी को डिसाइड कर सकते हो। ये बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है जहां पे आपको रिस्क पर ट्रेड को डिफाइन करना है पहले तो, और उसके बाद आपका स्टॉप लॉस जितने भी पॉइंट्स का है उतने पॉइंट्स को उससे डिवाइड कर देना है, तो आपका पोजीशन साइजिंग निकल के आ जाएगा। कभी भी पूरा रिस्क एक stock में नहीं लगाना चाहिए। हमेशा आपके कैपिटल के ऑलमोस्ट 10 से 15 परसेंट से ज़्यादा investment एक stock में नहीं होना चाहिए। मैक्स 10 से 15 परसेंट investment एक stock में, और उसमें भी आपका जो भी है रिस्क मैनेजमेंट प्री डिफाइन होना चाहिए कि मैं अगर 10-15 परसेंट एक stock में लगा भी रहा हूँ तो मैं जो भी लॉस है वो ओवरऑल पोर्टफोलियो के 2 से 3 परसेंट से ज़्यादा नहीं लूंगा। ये डिसिप्लिन आपको रखना पड़ेगा, तभी मार्केट में पैसा बनेगा। अब यहाँ पे ये सब चीजें सीख तो जाता है, ये थियोरेटिकल नॉलेज लेना बहुत आसान है, बट इसको मार्केट में इंप्लीमेंट करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल है। तो जब हम मार्केट में इसको इंप्लीमेंट करते हैं तब हमें पता चलता है कि यार हम बहुत सी चीज़ों में अभी भी इम्प्रूव नहीं कर पा रहे। तो उसको मॉनिटर करने के लिए हमें यहाँ पे trading जर्नल को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब ये trading जर्नल क्या होता है, इसमें आपको कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले आपका ट्रेड प्लान जो भी है उसको लिख लेना है।
जहाँ पे आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशो कितना है, आपका सेटअप कौन सा बैठ रहा है, कौन से सेटअप के बेसिस पे आप यहाँ पे ट्रेड ले रहे हो, हर चीज को नोट डाउन करो। प्लान नोट डाउन करने के बाद आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। आपने आपके ट्रेड सेटअप के हिसाब से यहाँ पे ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है विदाउट एनी हेजिटेशन, बिना किसी हिचकिचाहट के। आपको अगर आपका प्लान सही है तो आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। और जब आप ट्रेड को एग्जीक्यूट कर लोगे तो यहाँ पे आपको लिख लेना है कि आपने कौन से स्ट्रेटेजी के सेटअप पे उसको एग्जीक्यूट किया है, कौन सा चार्ट पैटर्न था, entry price, stop loss, target, total risk कितना था, आपने कितनी क्वांटिटी ली है, हर चीज को नोट एवरीथिंग, हर चीज को लिख लो। और जब आप ये सब लिख लोगे तो यहाँ पे जब आपका ट्रेड ऑनगोइंग होगा तब आपको आपके इमोशंस को भी रिकॉर्ड करना है कि इमोशंस ट्रेड लेने से पहले आपका थॉट प्रोसेस क्या था, जब ट्रेड चल रहा है तब आपका थॉट प्रोसेस क्या है, आपके दिमाग में इनमें से कौन सा इमोशन बार-बार आ रहा है, ग्रीड, फेयर, होप, पैनिक, कौन सा इमोशंस बार-बार आपको परेशान कर रहा है, इसको आपको आपके trading जर्नल में लिखना है। और जब आपका ट्रेड एग्जिट हो जाए तो आपको आपका ट्रेड रिव्यू भी करना है कि आपने सही से रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो किया या नहीं, रिस्क रिवॉर्ड आपने अचीव किया कि नहीं किया, आपके इमोशंस ने आपके trading डिसीजंस पे कितना इंपैक्ट डाला, हर चीज को आपको रिकॉर्ड करना है। और ये सब रिकॉर्ड करके जब आप इसका वीकली, मंथली ओवरव्यू करोगे तब आपको पता चलेगा कि आपके मिस्टेक्स हो का रही है और जहां-जहां आपके मिस्टेक्स हो रही है उन उन एरिया पे काम करके आप उसको इम्प्रूव कर सकते हो। ये ग्रेजुअल प्रोसेस होता है। कोई भी trader ओवरनाइट आके तुरंत अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं पा सकता है। हर एक ट्रेड में जब उसको अपनी मिस्टेक्स रियलाइज होती है, वो धीरे-धीरे सीखता है अपनी गलतियों से, तब जाके उसको trading में उसके इंप्रूवमेंट देखने मिलता है। एक ही दिन में डे वन पे कोई trader आ गया, उसने रिस्क मैनेजमेंट का पूरा पार्ट पढ़ लिया और अगले दिन से वो प्रॉफिटेबल trader हो गया, ये हो ही नहीं सकता। ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है जहाँ पे आपको धीरे-धीरे चीज़ों को नोट डाउन करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा आपकी गलतियाँ कहाँ हो रही है, कैसे आप उसको इम्प्रूव कर सकते हो, ये आपको ग्रेजुअली सीखना पड़ेगा। यहाँ पे एक विनिंग माइंडसेट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है trading में, क्योंकि जब तक आपका माइंडसेट विनिंग नहीं है तब तक आप मार्केट में कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड ही नहीं कर पाओगे। और विनिंग माइंडसेट कहाँ से आता है? आप में डिसिप्लिन होने चाहिए, पेशेंस होना चाहिए। मार्केट में बहुत से लोग देखे मैंने कि जो कहीं पे भी एंट्री कर लेते हैं, कहीं पे भी एग्जिट कर लेते हैं, अननेसेसरी क्वांटिटी बढ़ा देते हैं, एवरेजिंग करते रहते हैं। ये हर चीज गलत है। आप में पेशेंस होना चाहिए। पेशेंस किस चीज का? पेशेंस होना चाहिए आपका सही ट्रेड सेटअप के ढूंढने का, फॉर्म होने का।
सही एंट्री लेने के बाद ट्रेड में स्टॉप लॉस या टारगेट तक ट्रेड को होल्ड करने का पेशेंस होना चाहिए। अननेसेसरी इमोशंस के चक्कर में ट्रेड में कहीं भी एंटर कर रहे, कहीं भी लॉस बुक कर रहे, कहीं भी प्रॉफिट बुक कर रहे, ये नहीं होना चाहिए। पेशेंस से आपको आपको ट्रेड को होल्ड करते आना चाहिए। आपका फोकस बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि कौन से stock पे आप ट्रेड करोगे, आपको मार्केट में क्या करना है, क्या नहीं करना है, बिल्कुल विजन क्लियर होना चाहिए। और जब आप ये सब चीजें बिल्कुल सही तरीके से डिसिप्लिन फॉलो करोगे, पेशेंस रखोगे, फोकस्ड रहोगे मार्केट में, तो इंट्यूशंस आपको अपने आप आना चालू हो जाएंगी कि हाँ ये ट्रेड सही जा सकता है, ये ट्रेड नहीं जा सकता है, मार्केट कंडीशन अभी सही है, अच्छे नंबर ऑफ ट्रेड्स बढ़ाने के लिए ये कंडीशन सही है, ये कंडीशन सही नहीं है। तो ये इंट्यूशंस आपको मार्केट में प्रैक्टिस से आना चालू हो जाते हैं। आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर देना और आपकी जो भी क्वेरीज है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। मैं आपके हर क्वेरी का आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा।